जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी जब चोले में थे तो बड़े फंक्शंस में बड़े मंदिर जाया करते थे। आइए संगत जी, मुझे एक बहुत पुराना बैसाखी का इनविटेशन कार्ड मिला है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। ये इनविटेशन कार्ड गुरुजी ने स्वयं बहुत सारी संगत को डिस्ट्रीब्यूट किया और इनवाइट किया कि वे आकर बैसाखी का फंक्शन अटेंड करें और ब्लेसिंग्स लें। आइए डिटेल में देखते हैं इस इनविटेशन कार्ड को। तो ये देखिए संगत जी, ये एक इनविटेशन कार्ड है जिस पे लिखा है Baisakhi celebrations on thirteenth April zero seven यानी कि 2007, डे is Friday. अब आप इस कार्ड में ऊपर देखिए क्या लिखा है, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ये आप देखेंगे इसमें केवल एक लाइन लिखी है, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, और ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय यहां नहीं लिखा है। इसका तात्पर्य यह है कि जब तक गुरुजी चोले में थे केवल एक इसी लाइन का जाप किया जाता था। गुरुजी कहते थे यही बोलिए, इसी में ही सारी शक्ति है। तो जो दूसरी लाइन जोड़ी गई ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय, वो बाद में जोड़ी गई, संगत ने जोड़ी। चलिए आगे देखते हैं। ये बैसाखी सेलिब्रेशंस का कार्ड है। आइए और नीचे आते हैं। अब आप देखेंगे ये कार्ड है और यहां पर भी ओम का निशान है और दूसरी तरफ एक ओंकार है। फिर यहां पर केवल एक ही लाइन लिखी है, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। Baisakhi celebrations in the divine presence of his holiness Param Pujya Guruji Maharaj. और आगे लिखा है the Baisakhi will be celebrated on thirteenth April zero seven Friday at Bada Shiv Mandir. फिर से देखिए, बड़ा शिव मंदिर लिखा गया है यहां पर, near Bhati mines as per programme given below. His holiness Param Pujya Guruji Maharaj will bless the devotees sangat. देखिए फिर से यहां पर डिवोटीज भी और संगत।
दोनों को यहाँ मेंशन किया गया है। For the all round betterment his holy darshan itself brings happiness and fulfil all desires. कितनी बड़ी बात लिखी है यहाँ पे। His holy darshan itself brings happiness and fulfil all desires. यानी कि गुरु जी का केवल दर्शन ही आपको खुशियाँ और आपकी सभी मनोकाम, मनोकामनाएँ पूरी कर देता है। ये गुरु जी की शक्ति है। और उसके आगे प्रोग्राम है संगत असेंबली आठ बजे शाम को, और फिर गुरु का लंगर। यहाँ पे भी देखिए, केवल लंगर मेंशन नहीं है, गुरु का लंगर रात साढ़े नौ बजे। तो ये एक है और एक इसका पार्ट और है, वो भी आपको दिखाता हूँ। ये सेकंड पार्ट है कार्ड का, जिसके अंदर एक मैप दिया गया है। जो मैप शुरू होता है, मेहरोली दिखाया गया है, गुड़गांव से रोड है, ये जो एमजी रोड जिसे कहा जाता है, मेहरोली गुड़गांव रोड। यहाँ से आप सीधे चलेंगे और कितना अच्छा बताया है, पूरा डिस्टेंस एग्जैक्ट कि साढ़े दस किलोमीटर, डिस्टेंस 10.5 किलोमीटर है, जहाँ पर जाकर आपको एक टी पॉइंट मिलता है। ये है वो टी पॉइंट, और यहाँ से एग्जैक्ट 500 मीटर्स आगे जाएँगे तो आपको एक शिवलिंग दिखेगा। और देखिए यहाँ भी कितनी बड़ी बात लिखी है, गॉड is here, Shiv मंदिर। शिव मंदिर नोट कीजिए, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। और फिर से एक बहुत अच्छा नोट नीचे लिखा है, turn left immediately after gate number eight of Radha Swami Satsang. कितना ध्यान रखते थे गुरुजी संगत का कि वो भटके नहीं और सीधा मेरे दर्शन करने आराम से पहुँच जाए। वैसे तो जो चलता है वो स्वयं ही पहुँच जाता है गुरुजी के, क्योंकि गुरुजी ने कहा है कि मेरे दर्शन मेरी आज्ञा के साथ होते हैं। तो इसीलिए संगत जी, अपना पूरा ध्यान आप गुरुजी में रखें और हमेशा मंत्र जाप करते रहें और गुरुजी का नाम लेते रहें। जय गुरुजी।